सो हे गाइस, मैं हूं राहुल और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक Attractive thumbnail कैसे बनाते हैं। दोस्तों, अगर आप YouTube पे सच में पैसा कमाना चाहते हो तो आपका thumbnail जितना अच्छा होगा आपके वीडियो पे व्यू उतने अच्छे आएंगे, ठीक है। सो, इस वीडियो में मैं आपको एक बेस्ट thumbnail बनाने का तरीका बताऊंगा। दोस्तों, जो बड़े-बड़े यूट्यूबर होते हैं जैसे कि मनोज दे, या फिर ये वाला thumbnail देख लो, या फिर कोई भी अच्छा thumbnail देख लो, ये सब thumbnail आप जितना अच्छा thumbnail बनाओगे उतना ज़्यादा आपके वीडियो पे व्यू आएंगे। एक ये thumbnail देख लो, ठीक है। तो इस टाइप की thumbnail आप अपने वीडियो के लिए कैसे बनाओगे, ठीक है। सो दोस्तों, सब कोई एक ही तरीका का यूज करता है लेकिन आपको कोई बताता नहीं है, लेकिन मैं बताने वाला हूं दोस्तों, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इसी टाइप्स के सीक्रेट वीडियो के लिए भी चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो सबसे पहले एक बेहतरीन thumbnail बनाने के लिए आपको जो सबसे पहले करना है, आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर में जाना है और कैनवा को इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों, इस एप्लीकेशन में आप बहुत कुछ कर सकते हो, ठीक है। कैनवा इसका नाम है, C A N V A। ये आपको वेबसाइट के लिए भी है, अगर आप लैपटॉप यूज करते हो तो लैपटॉप के लिए भी अवेलेबल है। आप प्ले स्टोर पे जाके आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो। वेबसाइट अगर आप लैपटॉप यूज करते हो तो डायरेक्टली क्रोम में जाके इसका वेबसाइट यूज कर लोगे, वेबसाइट का इंटरफेस ऐसा ही दिखेगा। अगर आपका मोबाइल है तो मोबाइल में भी आप यूज कर सकते हो, प्ले स्टोर में जाके, ऐप स्टोर में जाके, अगर आईफोन है तो उसमें भी कर सकते हो, और अगर आपको पास मेरी तरह टैब है तो आप टैब में भी ओपन कर सकते हो। अब आपको किस कैटेगरी का thumbnail चाहिए उस कैटेगरी का thumbnail आपको पहले चूज करना है। तो पहले तो जब देखो फर्स्ट टाइम आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे, अब आप देखो दोस्तों आपको इसमें कितने सारे thumbnail देखने को मिल रहा है। ये जितना भी प्रीव्यू है, जितना भी, इन सभी को आप अपने वीडियो में चूज कर सकते हो। बस आपको इस पर क्लिक करना है, एक दो चीज़ को एडिट कर देना है और वो हो जाएगा आपका अपना thumbnail. बहुत से बड़े-बड़े लोग यही करते हैं। इसकी पेड वर्जन भी आती है, अगर आप चाहो तो पेड वर्जन कुछ पैसे दे के ले सकते हो, नहीं तो फ्री ऑफ कॉस्ट। और मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये वीडियो कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, मैं खुद इसका यूज करता हूँ इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। आप नीचे में देखोगे तो ये thumbnail सब मैंने बनाया हुआ है। सो, यहाँ पे बात करते हैं, अगर आप एक एडिटर हो, अगर आपको अच्छे से एडिट करने आता है तो इस टाइप का thumbnail तो आप खुद बना सकते हो, नहीं तो पहले से टेम्पलेट है उसका आप यूज कर सकते हो। तो सबसे पहले हम होम पेज पे आ जाते हैं, ठीक है। तो होम पेज पे आप जैसे क्लिक करोगे तो यही होम पेज है, ये वाला आपको डिस्प्ले दिखाई देगा। आप यहाँ से अपने वीडियो को भी एडिट कर सकते हो, वीडियो भी बना सकते हो, छोटे मोटे जो क्लिप बनते हैं वो भी। लेकिन आज हमारा वीडियो है thumbnail का, यानी कि youtube thumbnail. यहाँ पे आपको youtube thumbnail देखने को मिलता है। तो अब हम सिंपली youtube thumbnail पे क्लिक कर देंगे। यहाँ हमने youtube thumbnail पे क्लिक कर दिया। अब दोस्तों क्या होगा कि मैंने बीच में फोटो पे क्लिक किया है, इसकी वजह से क्या हुआ है कि पूरा टेम्पलेट ही ओपन हो गया है। यहाँ पे मुझे कह रहा है कि भाई आपको जैसे बनाना है आप सिंपली इस पर क्लिक करोगे, आपका thumbnail वैसे बनने लगेगा। तो यहाँ पे सारा कुछ मुझे शो हो रहा है, लेकिन मैं फिर से एक बार बैक कर लेता हूँ और इस बार मुझे कहाँ क्लिक करना है, इस पर क्लिक करना है। मैंने गलती से I think pick पे क्लिक कर दिया था, तो चलो एक बार पिक पे क्लिक करके देखते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे तो फिर से वही क्लिक हो गई। बैक करते हैं।
सो ध्यान रखना और youtube thumbnail पे आपको क्लिक करना। जब आप thumbnail पे क्लिक करोगे तो आपको लिखेगा ब्रोज टेम्पलेट, क्रिएट ब्लैंक नहीं, ब्रोज टेम्पलेट। तो अब मैं क्या करूंगा, ब्रोज टेम्पलेट पे क्लिक करूंगा। इससे क्या होगा दोस्तों कि अब यूट्यूब रिलेटेड जितने भी thumbnail होंगे, अच्छे अच्छे thumbnail, वो सब मेरे पास आ जाएंगे। अब देखो ये जो thumbnail है ये बिल्कुल फ्री है, इसका मैं यूज कर सकता हूँ, इसका मैं यूज कर सकता हूँ, लेकिन मैं किसका यूज नहीं कर सकता, जिस पे प्रो लिखा होगा मैं उसका यूज नहीं कर सकता, जिस पे प्रो होगा चूंकि मैं जिस पे इस पे क्लिक करूँगा मुझे पैसे मांगा जाएगा, ठीक है। तो ये सब thumbnail का मैं यूज नहीं कर सकता। सो, अब यहाँ पे आप देखोगे आपके पास बहुत सारे अच्छे अच्छे thumbnail आ जा रहे हैं। इन सभी का आप यूज करके अपने वीडियो को अट्रैक्टिव बना सकते हो। कितने सारे thumbnail है, आप अपने वीडियो के हिसाब से देख लो, आपका चैनल किस कैटेगरी का है वो सब चाहो तो आप यहाँ से उसको अलग कर सकते हो कि अपने चैनल के कैटेगरी के हिसाब से, कलर के हिसाब से, थीम के हिसाब से, किस कैटेगरी का आपका चैनल है, थीम क्या है, उसके हिसाब से भी आप एनालाइज कर सकते हो, छाप सकते हो। लेकिन मुझे क्या बनाना है, मुझे बनाना है एक यूट्यूब का thumbnail. तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, लेकिन दोस्तों देखो मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, लेकिन क्या बात है यहाँ पे कि यहाँ पे देखोगे तो ये प्रो है, यानी कि मैं इसका यूज नहीं कर सकता हूँ। क्लिक तो कर सकता हूँ लेकिन मैं इसको यूज नहीं कर सकता हूँ। तो चलो फिर से मैं एक बार इस पर मैं क्लिक करता हूँ। अब जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा दोस्तों तो क्या होगा कि मैं इसका यूज़ तो नहीं कर सकता। मैं जैसे ही इस पर लिखूँगा यूज़ this template तो क्या होगा कि मुझसे पैसे मांगे जाएंगे। तो मैं इसको हटा देता हूँ। लेकिन हम तो हैं भैया फ्री वाले, फ्री में ही यूज करेंगे, पैसे नहीं देंगे। तो अब आपको क्या करना है, उस जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके thumbnail रिलेटेड जो होगा उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे और बहुत सारे thumbnail आ जाएंगे, जिसका यूज करके आप अपने वीडियो को अट्रैक्टिव बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे अब आपको देखना, आप अपने हिसाब से कोई एक अच्छा सा thumbnail चूज कर लो जिसको आप चाहते हो कि आप अपने वीडियो में यूज कर सको। तो वैसे तो मैंने बहुत सा thumbnail देखा है, मैं एक चूज कर लेता हूँ। सो दोस्तों यहाँ से मैंने एक टेम्पलेट पे क्लिक किया और मेरा टेम्पलेट ओपन हो गया। अब क्या है दोस्तों, मुझे अपने वीडियो के हिसाब से इन सभी पे मैं क्लिक कर सकता हूँ और इसको एडिट कर सकता हूँ, ठीक है। और ये देखो कितना अच्छा ये पहले से बना हुआ है, मुझे बस इस पर क्लिक करना है, इसको एडिट कर लेना है। यहाँ पे अगर आपको ये रोबोट का फेस से काम चलेगा तो ठीक है, नहीं तो आप इसको हटा के अपना फेस भी लगा सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, मेरा ये किसी काम का नहीं है। यहाँ पे आपको ये पिक दिख रहा है तो हम सिंपली इस पिक पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये वाला पिक आ जाएगा। इसको हम लेके यहाँ पे लगा देते हैं अपने हिसाब से, जैसा कि हमें सही लगेगा उस टाइप से। अब आप अपने वीडियो के हिसाब से आपको जो लिखना है वो यहाँ पे लिख देते हो। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं वीडियो को रोक के और ये सभी अपना मैटर लिख लेता हूँ, then आपको आगे की बात करते हैं हम लोग। सो दोस्तों अब आप देख सकते हो कि हमारी thumbnail ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी है। अब आपके एडिट स्किल पे है कि आप किस हिसाब से और इसको कितना अच्छा बना सकते हो। यहाँ पर मेरा एडिट स्किल बिल्कुल जीरो है, तो मैंने क्या किया, मैंने बस एक सिंपल सा एक टेम्पलेट चूज़ किया, उसको मैंने अपना यूट्यूब का जो मेरा टाइटल है वो टाइटल यहाँ पे लिख दिया, how to make attractive thumbnail for YouTube, बस लिखा और एक यहाँ पे एक मॉडल का एक पीएनजी फाइल लगा दिया, then हमारा हो गया। अब क्या करना है मुझे, इसको सिंपली मैं डाउनलोड पे क्लिक करूंगा और इसको डाउनलोड कर लूँगा।
अब आप यहाँ पे मॉडल के फेस के जगह पे अगर आप चाहो तो अपना भी फ़ोटो लगा सकते हो। यहाँ पे ज़्यादातर यूट्यूबर अपना फ़ोटो लगाते हैं, तो आप अगर अपना फ़ोटो लगाओ तो ज़्यादा अच्छा होगा। फिलहाल अभी मेरे पास कोई अपना पिक था नहीं तो मैंने नहीं लगाया है। एक ही था जो कि ठीक से वर्क नहीं कर रही थी, पीएनजी फाइल नहीं था, जिसकी वजह से मैं नहीं लगा पाया। सो, इस टाइप से आप thumbnail क्रिएट कर सकते हो। आशा करता हूँ आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल हुई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाबा खैर, लव you all.